सलम प्रीवर्ट वीडियो में हमने केमेस्ट्री chapter nr 1 स्टार्ट किया था जिसमें हमने इसका इंट्रडक्शन देखा था डाफिनेशन देखा था केमेस्ट्री का और स्टार्डिय के कॉन्टिशन है वह देखी थी इसके इलावा जो इपॉर्टन से डेली लाइफ में कैमेस्ट्री की हमने वो देखा था तो आज की वीडियो में स्टार्ट करेंगे ब्रांचिस ऑफ कैमेस्ट्री हम क्या करते हैं अपने स्टेडी को असान करने के लिए डिविजन्स कर दे जिसके साइंस थी हमने इसको फर्दर डिवाइट किय एफिजन्गे करेंगे तो दे मैं कुछ मैंने ब्रांचिस में डिवाइट ऑथ जिसमें परस्थ ब्रांच है फ्जिकल कैमेस्ट्री क्या है इचिजटी अब रिलेशन्षिब इत्वीन कंपोजिशन और फिजिकल प्रौपर्टी आफ मैटर इसमें हम क्या ठ involvedいます इना उसके ब तो उन तमाम चेंजेस को स्टेडी करना मैटर की कॉंपोजिशन के बारे में पढ़ना उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ना इसके लावा इडिल्स विद लॉज और प्रिंसिपल्स गवर्निंग दी कॉंबिनेशन ऑफ एटम और मॉलीकूल इंड केमिकल रिय रियक्शन हो रहा है उसको सिडी करना किस प्रांच में हम करेंगे फिजिकल केमिस्ट्री में कौन से लॉज होते हैं वो एक्जैंबल हमने मास्क के बारे में देखा कि मास्क कभी भी टेस्ट्रा नहीं होगा बलकि फॉर्म चेंज करेगा तो ये एक लॉज है मास्क कंसरवे हैं यहांपर हम इंटर्एुच्शन और त्रस्फॉर्मेशन पढ़ते हैं मैटर की कि जिसे हमने देखा था मैटर एक फार्म से दूसरे प में ट्रांसफर हों जाता है तो इसके बारे में सिडी करते हैं बीसंक्ल यहांपर हम जो फिजिक्श के लोजह उसको अपलाई करते हैं chemical reactions पर यह जो chemical process है उन पर इसमें हम क्या देख सकते हैं for example हमारे पास अगर यह एक reaction है carbon hydrogen इनने मिलके बना लिया है CH4 इसे हम क्या कहते हैं methane यह हो गया balance अब हमें इस reaction से क्या पता चल रहा है कि एक molecule carbon का और दो molecules hydrogen के यह मिलके बनाएंगे एक molecule methane का तो basically हम यहाँ पर कुछ mathematics भी apply करते हैं हम इसमें calculation करते हैं कि जब दो hydrogen molecules मिलकर एक molecule बना रहें methane का तो फिर four molecules कितना बनाएंगे six molecules कितना methane बनाएंगे तो इस तरह की कुछ simple calculations होती हैं इसके लावा हम जो reaction है ना उसको देख सकते हैं कि भाई हम क्या कर सकते हैं ऐसा कि हमें product जादा मिले हम क्या कर सकते हैं कि हम दुबारा से इस product को reaction में convert कर दें हम अगर temperature बढ़ा देंगे यहाँ पर इस reaction के लिए तो क्या होगा हम अगर यहाँ पर temperature कम कर देंगे तो क्या होगा तो basically यह तो तमाम physical की जो laws हैं उनको हम apply करते हैं chemical reaction और जो chemical process है उस पर इसके लावा next branch है organic chemistry इस ये branch of chemistry which deals with hydrocarbons and their derivatives ये वो branch है जिसमें हम पढ़ते हैं hydrocarbon के बारे में hydrocarbons क्या है hydrogen और इसके साथ जो carbon attach है ये है hydrocarbon जिस compound में ये होगा उसकी study organic chemistry और उनके derivatives basically मतलब कि इसके और items भी add हो सकते हैं लेकिन ये चीज़ इसमें basic है hydrogen और carbon का bond होना ये क्या होगा hydrocarbon hydrocarbon में हमेशा hydrogen और carbon का bond होगा carbon हमेशा link होगा hydrogen से और उसके derivatives मतलब अब इसके साथ और atoms भी link हो सकते हैं और carbon atoms हो सकते हैं और hydrogen atoms भी हो सकते हैं इसके लावा और कुछ different atom भी हो सकते हैं इनका structure भी different हो सकता है तो उनके बारे में उनकी तमाम study हमकर इस प्रांच में करते हैं organic chemistry organic chemistry is the study of structure properties और composition reaction यही बात है कि जो hydrocarbon है तो बहुत सारे compounds है ना तो अब इनकी properties के बारे में पढ़ना क्योंकर हरे compound की property दूसरे से different है उसका structure different है दूसरे से composition different है reaction different देते है different compounds उनकी preparation करने का तरीका different है तो इन तमाम चीज़ों के बारे में पढ़ना यह हम किस प्रांच में करते है organic chemistry which include hydrocarbon लेकिन exception है आपे oxides, carbonates और bicarbonates और cyanides क्योंकि इन में carbon hydrogen bond नहीं होता जैसे कि oxide है तो इसमें कौन सा bond होगा carbon के साथ oxygen का bond होगा तो ऐससे compound को हम study नहीं करते है organic में organic में हमें जरूरी है hydrogen और carbon का bond होना उस compound में तब ही हम उसको एक organic compound बोलेंगे और उसकी study हम करेंगे organic chemistry में इसके इलावा बताया हुए कुछ plastics है, detergents वगरा इनको भी हम किसमें study करते है organic chemistry में next है मारे पास inorganic chemistry बहुत simple है hydrocarbon को हमने study कर लिया organic में अब उनके इलावा जितने भी compounds बच रहे हैं उनको हम किसमें study करेंगे inorganic में so it is the branch of chemistry which deals with the study of all elements and their compound except hydrocarbon, hydrocarbon के इलावा जो भी element है जो भी compound है उनके study हम किस ब्रांच में करेंगे inorganic, these compounds are generally obtained from non-living organism, इन्हें हम कैसे obtain करते है non-living organism से, it is applicable in all areas of chemical industry जिसे के glass है, cement वगरा इनके study क्या है inorganic chemistry में हम करेंगे, so next हमारे पास biochemistry, बहुत simple है biochemistry क्या है, जैसे के हमने देखा था previous वीडियो में के जो living organisms है, वो बहुत से cell से मिलके बने हैं, और जो cell है वो different organelles से मिलके बना है, organelles, फिर different compounds है, compound different molecules है और molecule in the end, atom से मिलके बने हैं, तो human में भी और जो living organisms हैं, उनमें भी chemistry प्रेज़न है, तो जो biochemistry है, इसमें हम क्या बढ़ते हैं, compound of living organism, plant, animal and their metabolism, जो भी living organisms में different compounds प्रेज़न हैं, उनके study करना, इसके इलावा जो उनमें metabolism हो रहा है, means जो उनमें chemical reaction हो रहा है, metabolism क्या होता है, वो chemical reaction जो किसी living organism की body में होता है, तो उनके study हम किसमें करते हैं, बायो chemistry में, इसके इलावा जो living organism है ना, उसकी body में बहुत सी different जीसे बन रही होती हैं, और बहुत सी चीजों के breakdown भी हो रही होती है, तो ये भी किसी chemical reaction के थुरू होगा ना, किसी chemical process के थुरू होगा, तो उनक अमाम की study हम करते हैं, बायो chemistry में, इसके लावा living organism जो energy gain करते हैं, energy obtain करते हैं, वो अपने food material से करते हैं, जो वो food intake करते हैं, खाते हैं food material, तो वो कैसे उस energy obtain करते हैं, तो ये भी एक पुरा chemical process है, उसकी study, इसके लावा, ये हमें बताता है कि कैसे disorder और deficiency bio molecule की disease cause कर सकती है, जि इनकी deficiency से किस तरह से कुछ disorders body में generate हो सकते हैं, तो इसकी भी जो हमें knowledge है, वो कौन provide करता है, chemistry, bio chemistry में हम इसको study करते हैं, इसके लावा ये brand useful है कि इसमें medicines में, agriculture और food science में, तो ये हमें कोई chemical reaction हो रहा है normal, अब उसमें कोई defect आ गया तो disease generate हो गई, तो इसको हम chemical reaction को दुबारा कैसे normal पर लेकर आएंगे, chemistry के knowledge के दुरू, तो ये हमें इस दरह से medicines में, और food science में help करती है, next हमारे पास industrial chemistry, इस branch में हम क्या पढ़ते हैं, कि जो chemical process हो रहे हैं, chemical industries में, for example हम कोई चीज बना रहे है, fertilizers है, glass, ये सारे जो चीज़ें हैं, ये industrial level पर बनती है, तो यहाँ पर होकर हमें fertilizer मिलता है, glass बनता है, cement बनती है, या कोई medicine बनती है, उसमें कौन सा chemical process, कौन सा chemical reactions involved है, तो इस के study हम किसमें करेंगे, industrial chemistry में, next है हमारे पास nuclear chemistry, इस branch में क्या study करते हैं, which deal with the radio activity, इसमें radio activity के बारे में पढ़ते हैं, nuclear processes और उसकी properties, इस radio activity क्या होती है, कि जो higher elements है, ज ज्यादा है, उन atoms के nucleus से radiation का निकलना, यह क्या होता है, radio activity, तो इसके study हम करते हैं, nuclear chemistry में, इसकी क्या properties है, nucleus की, different atoms के nucleus different है, radioactive elements को किस तरह से use कर सकते हैं, medicines में, as a diagnostic tool, इससे हम बहुत सारी disease को diagnose कर सकते हैं, इसके लावा treatment कर सकते हैं, yes, especially for cancers की, और preservation of food है, generation of electric power through nuclear power reactor, nuclear power reactor है कि तरू हम energy बना सकते हैं, क्योंकि जब यह nucleus breakdown होता है, atomic nucleus, higher element का, higher atom का nucleus है, जब ब्रेकडाउन होता है, simple nucleus में होता है, तो यहाँ पर energy release होती है, इस तरह से, तो हम उसको फिर use करते हैं, different process में, तो इन तमाम चीज़ों के study हम करते हैं, nucleus के बाते ह दो है, वो है nuclear chemistry, एक स्ट है मारे पास environmental chemistry, so it is a branch of chemistry which deals with the study of infection of chemical material और उसका क्या effect हो रहा होई उसके environment में, कि जो हम chemical material यूज़ कर रहे हैं, उसका क्या effect हो रहे हैं उसका क्या effect हो रहे हैं, क्योंकि उस environment में animals भी है, plants भी हैं, तो उन पर उस chemical material का क्या effect हो रहे है, personal hygiene, pollution, health, hazards are the important areas टेक्साइब कांच किम्स्टी ये तमाम चीज हैं इसमें देखते हैं नेक्स्ट है एनलायाइटिकल कैमस्ट्री इस इस ब्रांच ऑफ यह बीच इस विच इस रिए इस ऑफ कीरोड़ा से प्रेशन और इनएलेस ऑफ डिफिर्ट काइम क्या टी और तोप गुए ट्रीटिव व study कर सकते हैं इसको analyze कर सकते हैं उसकी quality क्या है कितने quantity में present है किस तरह का compound है यह कुछ separation techniques है जिसके chromatography है electrophoresis है spectroscopy है इनके धुरू हम different compounds हैं उनकी property study कर सकते हैं सो यह को यह technique है chromatography इसमें क्या होता है हम जो यहां हम एक substance लेते हैं ठीक है इसमें बहुत से compound डीकुट अब बहुत से compound इसमें हम इसके तरू क्या करते हैं different compounds को separate करते हैं जैसके यहां पर दिख रहाए different compounds separate होता है क्या है यह जो यही है different compounds प्रेजएन एंस liquid में यह move मुझ करना शुरू करते हैं हमेसें फेपर डिप करते हैं फुल्ट है पेपर और यह कंपाउंड इस सरे अपर डिरेक्षिन में मूफ करना शुरू करते हैं बेस अपन दियर मॉली कुलर practical मग्त का size काई इस तरह से ये घूट्रinas Shang video है स्पेक्ट्रिव फोटोमेटर ये बैसिक्लि जो स्पेक्ट्रिमीडरी टेकिनिक है इसमें हम क्या करते हैं किसी भी सैंपल में हम किसी छीज़ की concentration बता कर सकते हैं कि यह जो सैंपल हमारे पास इसमें यह चीज़ कितनी quantity में present है तो इससे भी हम उस sample को analyze कर सकते हैं ये technique है electrophoresis इसमें हम क्या करते हैं इसी तरह से एक sample लेते हैं और इसको हम connect करते हैं जो power supply है bad piece है इस तरह से current के दूरू ये जो substance हमारे पास different substances ये separate होता है चाहिए कि यहाँ पर दिख रहा है कुछ सबसे हमें यहाँ मिले कुछ यह compound हमें यहाँ मिले कुछ इस तरह से different जोगों पर हमें मिलते हैं किस base पर मिलते हैं उनमें कैसे charge present है इस base पर So next हमारे पास medicinal chemistry So it is a branch of chemistry which deals with the synthetic organic chemistry pharmacology and various biological specialities नाम से पता चल रहा है इसमें हम क्या पढ़हेंगे medicines के बारे में pharmacology यह क्या होती है medicines की study क्यूंकि जो chemical reactions body में हो रहा है normal होता कि एक normal उनका pathway है उसके थुरू वो एक reactant product में convert होता है लेकिन अगर यहाँ पर इस pathway में कोई defect आ गया तो जो product है वो नहीं बन सकता normal reaction नहीं हो रहा तो हम क्या करते हैं कुछ medicines देते हैं वो भी किससे बनी होती है कुछ chemicals है ऐसे chemical जो वहाँ जाकर एक करेंगे reactant पर और वो उसको product में convert करेंगे तो यह तमाम knowledge medicines के बारे में भी हमें कौन प्रोवाइड करेगा chemistry chemistry के knowledge के थुरू ही हम medicines बना सकते हैं so next हमारे पास quantum chemistry it is a branch of chemistry which deals with the application mechanics and experiments of physical models in chemical system इसमें हम interaction के बारे में study करते हैं between matter or light matter किससे बनाए atom से matter किससे बनाए बहुत से atom से मिलके और light में क्या होती है energy light is a form of energy ना तो energy और atom कि जब atom और energy को अपस में interact करवाएंगे तो क्या होगा for example अगर ये एक atom है ये क्या है एक atom हमने इसको interact करवाया light से ये light ray है जो इस पर आ रही है अब क्या होगा इसके orbit में कुछ electrons होते है कुछ particle होते हैं जिसे हम electron बोलते है अब जब इस electron की अपनी एक energy होती है अब जब हम इसको extra energy देंगे बाहर से in the form of light तो क्या होगा ये जो electron अभी इस orbit में है फर्स और्बिट में ये move कर जाएगा second orbit में higher orbit में इसको हम कहेंगे ground state जब ये अपने normal हालत पर है जब ये electron higher level पर move वर्ड किया तो ये state होगी excited state basically हम इसमें यही पढ़ते हैं कि किस तरह chemical reaction में हम इस चीज़ को use करते हैं next हमारे पास green chemistry क्योंकि chemistry की बज़ा से जो different chemical compounds है उनकी बज़ा से जो environment है उसे काफी नुकसान हो रहा है तो it is a branch of chemistry which deal with the study of process and designing product which are composed of less hazardous substances ऐसे chemicals को ऐसे उन चीज़ों को डिज़ाइन करना है जो के हमारे environment के लिए कम dangerous है इसको हम sustainable chemistry भी कहेंगे safe chemicals जैसे के polyphenyl sulfon इसके लावा less hazardous chemicals है polycarbons and safer solvents ये examples है green chemistry की ये सारे वो compounds हैं जो के हमारे environment के लिए कम hazardous है so the main purpose of this branch is to use waste material efficiently जो waste material है जिते भी chemicals हैं जो waste हैं हम उनको किस तरह से दुबारा use कर सकते हैं ताके जो इस chemical के वज़े से नुकसान हो रहे हमारे environment को उससे बचा जा सके और living organisms को भी नुकसान हो रहे तो इससे बचाना अपने environment को जो हमारे जा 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 सकते हैं